इंकम टेक्स वालों की फल्टू की दिमांड पुरी करनी पड़े तुम्हें पता अब धार्मिक फिल्म में आइटम सुनाएं कभी वो शिन्दे के कहने पर रखना पड़ा अब की बर मुझे फ्लॉप फिल्म बनवाने एक टीन पास राइटर पकड़ के ले क्या आओ फिल्म इंड़ेस्ट्री में मुझे माजूम के नाम से जनक देखिए मैं फिल्म राइटर हूं आप राइटर हैं तो मैं भी एक्टर हूँ कोई सेक्सी फिल्म लिख रहे हं तो लर视 कियो वारा इक ढनी चलेगा तो बच्पन से लेकर अब तक आपने कई लॉलीपॉप जा रही है लेकिन अब एक खास त़रा की लॉलीपॉप आपके सामने परोसी जा रहा है बड़े परदेब जी हां ये है लॉलीपॉप की स्टार कास्ट ने क्ला कास है तो राजपल जी लॉलीपॉप में आप नज़र वो बहुत अच्छा है बड़ी सरलता है और बड़ी सजीवता है आपको फिल्म देखकर बहुत अच्छी गुदगुडाहत होगी और राजपाल यादव जैसे ये इतने समारे मतलब इतने टेलेंटेड लोग जिन से हमने सीखा है सीनियर भी है लेकिन दोस्त भी है बहुत तो मतलब तिन-तिन रिष्टे इस तरीके से हो जहां पर ओम जी है सब लोग संजे भाई सारे लोग इतना प्यारा बड़ा पारिवारिक माहोल जो है वो लॉली पॉप करते हुए जीने को मिला वो अपने आप बहुत अच्छा हो जब सेट पे माहोल अच्छा होता है तो उस गड़ा लगता है तो वही ख्याल में रखते हुए मैंने फिल्म कॉमडी बनाई है और इसमें सारे मेरे मंजे ओए कलाकार आजकल हर च्छोटे टाउन में भी मॉल कल्चर आ गई है मैंने उस मॉल को उसमें कैसे कैसे किरदार आता हैं औहीं को यूज़ कर रहे हैं वो नहीं बेटी नहीं है यह मेरी महाई गोई यह सारी तिकलिया ना तुम्हारे गोद में ब्रेखेंगे कब फिल्मों में पैसा इंवेस्ट करोगे तब पच्छास पेटी लगए कुछ भी बहुत है अब परफेक्ट कॉमेडी स्क्रिप लग रहे हो सिर्फ कामेडी नहींगे मैसेज भी है खिमानी जी आपको कौन लॉलिपॉप दे रहा है मेरे को काफी सारे कैरेक्टर्स है बस सबसे जादा लॉलिपॉप दे रहे है पुरी साब ओमपुरी जिनकी मैं पत्नी का रोल कर रहे हूँ मेरा जो नेबर है बिर्जेश हिर जी वह भी लॉलिपॉप दे रहा है मेरे पती के खिलाब बढ़का है अर लॉलिपॉप उस किसम का भी अच्छी किसम का भी लॉलिपॉप है हमारे को जो फिल्म में काम करने का इतना मज़ा आया क्योंकि जैसार राजपाल जी ने कहा कि सब हम लोग थेटर के थे सब इतने सब एक से एक बहतरीन कलाकार जिनके साथ काम करना आपने आप में बहुत सौभागे की बात है मतलब ओमपुरी is one of the finest actors तो उनके साथ एक scene ही करना आप में बहुत बड़ी बात है और मुझे लगता है जितना मज़ा हम artist को आया audience को उससे जादा मज़ा आएगा मॉल में कैसी writing करें सब खबर है मुझे और मैं पहले आप को किस करूँगा बाद में आपका रेप करूँगा मैं आया पांडे जी का क्या किरिदार देखें इसमन मैं देता हूँ lollipop जहां देखा बोरिया वहीं जाएग सोरिया जो मिला उसको जो इस प्रविर्ति के लोग होते हैं या उनके दिमाग में जो भी मिला उससे कुछ ने कोई लूट लूट टाइप का भाव रहता है वो किरदार करने का मौका मिला एक तिछ वाइट कपड़े पहनता और अपना इंप्रेशन जाणने के लिए कुछ भी करता फ आप राइटर हैं तो मैं भी एक्टर हूँ कोई सेक्सी फिल्म लिख रहे हूं तो दस बारा रेप सीन क्यों एक दो रेप से काम नहीं चलेगा और मैं पहले आप किस करूँगा बाद में आपका रेप करूँगा मैं आया तो चलिए स्लेंडर वाले को देखने के लिए पास्ट होता है लो मेरा क्लाइमेक फिरू हो गया आपको पता था हूं को